हेलो गाइस, इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं बहुत ही इंपॉर्टेंट सपोर्ट लेवल पर आकर ऊपर की ओर बाउंस करते हुए स्टॉक pvr लिमिटेड के स्टॉक के बारे में। स्टॉक की करंट प्राइस की बात करेंगे तो 1717.70 इसकी करंट प्राइस चल रही है और स्टॉक में आज के दिन में लगभग हमें 2.75% ऊपर के लेवल में तेजी देखने को मिल रही है। 52 वीक हाई की बात करेंगे तो 2214.85 है और इसका 52 वीक लो 1241 है। देखिए दोस्तों, वीडियो बहुत शॉर्ट और इंपॉर्टेंट होने वाली है तो वीडियो में एंड तक बने रहिए। तो चलिए अब हम चलते हैं इसके टेक्निकल चार्ट पे। ये जो आप चार्ट देख रहे हो, हमने एंजल वन में लॉगिन कर लिया है। टाइम फ्रेम की बात करेंगे तो वन डे टाइम फ्रेम में हम जो है चार्ट को देख रहे हैं। देखिए अगर आप यहाँ पे देखेंगे तो 1625 से लेके 1650 का ये इंपॉर्टेंट सपोर्ट जोन है, क्योंकि स्टॉक जो है इसी लेवल पर आने के बाद में यहीं से हमें सपोर्ट लेके ऊपर की ओर बाउंस करता हुआ दिखाई दे चुका है। दो दिन पहले एक्जैक्टली स्टॉक इसी लेवल पर आके अगेन जो है देखिए इसी लेवल से हमें ऊपर की ओर बाउंस देखने को मिल रहा है, तो इसके चलते फर्दर हमें इसमें तेजी देखने को मिल सकती है स्टॉक में। अगर आप इसमें फ्रेश एंट्री का प्लान करते हैं तो इसके नीचे का एसएल रख के, यानी कि ऑलमोस्ट 1600 का एसएल रख के 1600 का एसएल रख के इसमें जो है आप फ्रेश एंट्री का प्लान करें तो इसके लिए जल्दी हमें ऊपर के अच्छे लेवल्स अच्छी होते हुए दिखाई दे सकते हैं। रेजिस्टेंस की बात करेंगे तो यहाँ पे ऊपर की ओर 1900 से लेके 1925 का ये वाला जो जोन है इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस का जोन जो है बन चुका है। तो चलिए अब हम चेक करते हैं इसका ओवरव्यू, फोरकास्ट और एनालिस्ट हमें क्या सलाह देते हैं बाइंग की, और इसका लास्ट फोर ईयर का फाइनेंशियल ट्रेंड भी क्या शो कर रहा है, ताकि आपको क्लियर हो जाए कि स्टॉक में जो है आपको एंट्री बनानी है या नहीं बनानी है। Intrinsic value, ROE versus FD rate और डिविडेंड रिटर्न तीनों पॉइंट हमें निगेटिव दिखाई दे रहे हैं और सबसे मेन जो इंपॉर्टेंट पॉइंट होते हैं एंट्री पॉइंट और नो रेड फ्लैग, ये दोनों हमारे लिए पॉजिटिव है। एंट्री पॉइंट की बात करेंगे तो good time to consider stock is not in overbought zone, मतलब आप यहां से फ्रेश एंट्री प्लान कर सकते हो क्योंकि स्टॉक जो है ओवरबॉट जोन में नहीं है। सबसे मेन जो इंपॉर्टेंट चीज होती है नो रेड फ्लैग शो कर रहा है। जब भी आप कोई भी स्टॉक में लॉन्ग टर्म, शॉर्ट टर्म या स्विंग ट्रेड के लिए एंट्री बनाते हैं तो सबसे मेन इंपॉर्टेंट चीज ये नो रेड फ्लैग देख के ही आप जो है उसमें एंट्री बनाएं। तो चलिए हम चेक करते हैं इसका लास्ट फोर ईयर का फाइनेंशियल ट्रेंड। 2019 से लेके 2022 तक का लास्ट फोर ईयर का डेटा हमारे सामने शो कर रहा है। जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हो 19 और 20 में हमें थोड़ा सा इसमें प्रॉफिट दिखाई दे रहा था, लेकिन 21 और 22 में हमें जो है यहाँ पे प्रॉफिट में बहुत ही गिरावट देखने को मिली। लेकिन एज कंपेयर टू 21 के हिसाब से 22 में हमें जो है इसमें रेवेन्यू और प्रॉफिट में अगेन जंप होता हुआ दिखाई दे रहा है। तो इसके चलते स्टॉक में भी जो है हमें जल्दी और भी अच्छे ऊपर के लेवल अच्छी होते हुए दिखाई दे सकते हैं। तो चलिए हम चेक कर लेते हैं इसका फोरकास्ट, एनालिस्ट हमें क्या सलाह देते हैं बाइंग की। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले एक बात बताना चाहूंगा फ्रेंड्स, अभी तक आपने एंजल वन में डीमैट अकाउंट ओपन नहीं किया है तो लिंक जो है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दी है, उस लिंक का यूज करके आप फ्री में डीमैट अकाउंट ओपन कर सकते हैं। और अभी तक आपने हमारे यूट्यूब चैनल को भी सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकॉन पर भी प्रेस करिए ताकि ऐसे आने वाले वीडियोस के अपडेट जो है आप तक पहुंचते रहे।
26 एनालिस्ट हमें यहाँ पे 88 परसेंट बाइंग की सलाह दे रहे हैं, जो कि काफ़ी अच्छी सलाह हम इसको कंसिडर कर सकते हैं। तो इसके लिए जल्दी हमें और भी अच्छे ऊपर के लेवल अच्छे होते हुए दिखाई दे सकते हैं। तो चलिए चलते हैं हमारे एंजल वन ऐप में।
दोस्तों हम आ चुके हैं हमारे एंजल वन ऐप में। सिंपली हमें यहाँ से वॉच लिस्ट में आ जाना है। जैसे आप यहाँ पे वॉच लिस्ट में आ जाओगे, ऊपर की ओर आपको सर्च बॉक्स दिखाई दे रहा होगा। सर्च बॉक्स में आपको स्टॉक का नाम टाइप करना है। जैसे कि हमें pvr का देखना है। जैसे हम यहाँ पे pvr टाइप करेंगे, यहाँ पे हमारा pvr लिमिटेड आ जाएगा। हम यहाँ से सिंपली एनएससी को ऐड कर लेते हैं। अभी देखिए यहाँ से हमने इसको ऐड कर लिया है। अभी यहाँ पे आप देख सकते हो हमारा स्टॉक जो है सक्सेसफुली हमारे वॉच लिस्ट में ऐड हो चुका है। अगेन इस पर टैप करने के बाद में यहाँ पे जो है बहुत सारे ऑप्शन आपको दिखाई देने लगेंगे। यहाँ से आप इसका चार्ट देख सकते हो, ऑप्शन चेन भी देख सकते हो, स्टॉक की डिटेल्स भी आप यहीं से देख सकते हो। अभी हम इसका चार्ट देखना है तो हम सिंपली इस पर टैप करेंगे। यहाँ पे देखिए आप अपने मोबाइल स्क्रीन में इसका चार्ट भी देख सकते हो। यहाँ पे टूल्स भी दिए हैं। अगर आप यहाँ पे एक एरो दिया है, इसको अगर आप टच करोगे तो यहाँ पे टूल्स यहाँ पे आ जाएंगे। और यहाँ के टूल्स का आप यूज़ करके, जैसे कि मान लीजिए आपको रेक्टेंगल ड्रॉ करना है तो यहाँ पे आप जाके रेक्टेंगल सेलेक्ट करके आप यहाँ से इसको ड्रॉ भी कर सकते हो। जैसे कि हमें यहाँ पे नीचे के साइड में सपोर्ट जोन ड्रॉ करना है तो यहाँ से हम जो इसका सपोर्ट जोन इस तरह से यहाँ पे ड्रॉ कर सकते हैं। तो अभी हम यहाँ से बैक कर लेते हैं। इसके बाद अगेन टैप करेंगे तो यहाँ से हमें स्टॉक को बाय करना है तो हम सिंपली यहीं से बाय पे टच करके क्वांटिटी सिलेक्ट करके जो है यहाँ पे बाय पे अपना जो है ऑर्डर पंच कर सकते हैं। जैसे आप यहाँ पे बाय पे टच करोगे आपका ऑर्डर एग्जीक्यूट हो जाएगा। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में सिर्फ इतना ही था। वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करिए और ये जो वीडियो बनाई है सिर्फ और सिर्फ एजुकेशनल पर्पज़ के लिए बनाई है। जब भी आप कोई भी स्टॉक में एंट्री बनाए तो अपने फाइनेंशियल एडवाइजर से कंसल्ट करके ही उसमें एंट्री बनाए। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में इस यूट्यूब चैनल के साथ। तब तक के लिए टेक केयर।